नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इकतीस अक्टूबर मंगलवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस अभी तक पिचानवे सीटों पर उम्मीदवार घोषित कर चुकी है, जबकि 105 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा होना बाकी है। इन सीटों के लिए कांग्रेस नेतृत्व को कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। पार्टी को भाजपा की तरह ही बगावत का डर सता रहा है। इस वजह से पार्टी एक एक सीट पर विस्तार से चर्चा कर रही है। इस सिलसिले में सोमवार को दिल्ली स्थित कांग्रेस पार्टी मुख्यालय में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई। बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और वरिष्ठ कांग्रेस नेता शामिल हुए। माना जा रहा है कि बैठक के बाद कांग्रेस कभी भी उम्मीदवारों की चौथी लिस्ट जारी कर सकती है। आपको बता दें कि राजस्थान में उम्मीदवार चयन के लिए स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक रविवार को 15 जीआरजी स्थित कांग्रेस के वॉर रूम में हुई थी। बैठक में हर सीट पर विस्तृत चर्चा की गई। करीब चौंसठ सीटों पर उम्मीदवारों के नाम फाइनल कर केंद्रीय चुनाव कमेटी को भेजने पर सहमति बनी, जबकि करीब 30 से अधिक सीटों को अभी भी होल्ड पर रखा गया है। राजस्थान में आगामी विधानसभा आम चुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया सोमवार से शुरू हो गई है और इसके पहले दिन आठ प्रत्याशियों ने अपने नामांकन पत्र दाखिल किए। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि सोमवार को अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई और पहले दिन राज्य में आठ विधानसभा क्षेत्रों के लिए आठ उम्मीदवारों ने नौ नामांकन पत्र दाखिल किए। पहले दिन सात प्रत्याशियों ने गंगानगर, गढ़ी, भीलवाड़ा, बहरोड, बानसूर, नोखा और चौरासी विधानसभा क्षेत्रों के लिए एक एक नामांकन पत्र तथा घाटोल विधानसभा क्षेत्र में एक उम्मीदवार ने दो नामांकन पत्र दाखिल किए। केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने राज्य सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि राज्य सरकार के कुप्रबंधन के कारण प्रदेश महंगाई को लेकर देश में सबसे ऊपरी पायदान पर आ गया है। मेघवाल ने अपने बयान में सोमवार को ये बात कही। उन्होंने कहा कि राजस्थान में महंगाई की दर पिछले एक साल से हर माह राष्ट्रीय औसत से अधिक बढ़ी है और प्रदेश सर्वाधिक महंगाई वाले राज्यों में शामिल हो गया है। इलेक्टोरल बॉन्ड के तहत राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाले चंदे को सार्वजनिक बनाने की मांग करने वाली याचिका पर अटॉर्नी जनरल आर वेंकट रमणी ने रविवार को अपने विचार रखे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि संविधान ने नागरिकों को इन फंड्स का सोर्स जानने का मौलिक अधिकार नहीं दिया है। उन्होंने कोर्ट को चेतावनी दी कि इलेक्टोरल बॉन्ड को रेगुलेट करने के लिए पॉलिसी डोमेन में न आए। रविवार को उन्होंने कहा कि नागरिकों को यह अधिकार तो है कि वे उम्मीदवारों की क्रिमिनल हिस्ट्री जाने, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें पार्टियों की इनकम और पैसों के सोर्स जानने का अधिकार है। दरअसल आज इकतीस अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पांच जजों की संविधान पीठ इलेक्टोरल बॉन्ड मामले की सुनवाई करेगी, जिसमें justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा शामिल हैं।
चुनाव आयोग ने सोमवार को कहा कि वो पार्टियों का गठबंधन रेगुलेट नहीं कर सकते। संविधान के जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत उनके अधिकार में नहीं है। इसी ने Indian National Developmental Inclusive Alliance के नाम को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट द्वारा 4 अगस्त को दिए गए नोटिस के जवाब में ये बात कही। उन्होंने कहा, हम इंडिया गठबंधन के नाम पर कुछ नहीं कह सकते। हमारे पास सिर्फ चुनाव कराने और राजनीतिक दलों के गठबंधन को रजिस्टर करने का अधिकार है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सोमवार को इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में बीजेपी के बागियों से वन टू वन चर्चा की। धार जिले की मनवार सीट से दावेदारी कर रही पूर्व मंत्री रंजना बघेल ने भी शाह से मुलाकात की। इसे लेकर रंजना बघेल ने कहा कि पार्टी की जीत को लेकर चर्चा हुई है, माहौल अच्छा है। हालांकि वे मनावर से अपना निर्दलीय भरा हुआ फॉर्म उठाएंगी या नहीं, इस पर कुछ भी बोलने से बचती रही। कहा जा रहा है कि अभी उनकी नाराजगी दूर नहीं हो पाई है। मनावर से पार्टी ने शिवराज कन्नौज को प्रत्याशी बनाया था, इससे वे नाराज हैं और कैलाश विजयवर्गीय पर अपना टिकट कटवाने के आरोप लगाए थे। जयपुर के हवा महल में टिकट की उलझन नहीं सुलझ पाई है। एक तरफ कांग्रेस से महेश जोशी के टिकट की अटकलें तेज है, तो वहीं बीजेपी में अब उम्मीदवारों की लिस्ट लंबी होती जा रही है। अब सोमवार से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है और 6 नवंबर तक ये प्रक्रिया जारी रहेगी। अब चर्चा इस बात की है कि दोनों पार्टियों के टिकट कब फाइनल होंगे। जयपुर के हवा महल की हॉट सीट पर आमने सामने कौन होगा, ये अब तक फाइनल नहीं हुआ है, क्योंकि दोनों ही पार्टियों ने अब तक सूची में उम्मीदवारों के नाम नहीं घोषित किए हैं। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के लिए विधिवत अधिसूचना सोमवार को जारी हो गई। इसके साथ ही नामांकन पत्र दाखिले की प्रक्रिया भी शुरू हो गई। पहले दिन जिले में महज नामांकन पत्र का ही वितरण हुआ। टोंक, निवाई, मालपुरा और देवली उनियारा विधानसभा क्षेत्र में एक भी नामांकन पेश नहीं किया गया। राजस्थान विधानसभा चुनाव में नामांकन प्रक्रिया के पहले दिन जिले की चारों विधानसभा क्षेत्रों में एक भी नामांकन पत्र पेश नहीं किया गया। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने सोमवार 30 अक्टूबर को लोगों से अपील की कि वे कानूनी मुद्दों में फंसे तो सड़कों पर उतरने के बजाय देश की जुडिशरी पर भरोसा रखें। देश के शासन तंत्र ने सत्ता के दलालों को बेअसर कर दिया है। धनखड़ गुवाहाटी की रॉयल ग्लोबल यूनिवर्सिटी के दीक्षांत समारोह और कॉटन यूनिवर्सिटी के इवेंट में शामिल होने पहुंचे थे। धनखड़ ने यह भी कहा कि देश में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जुडिशरी या जांच एजेंसियों से समन मिलने के बाद सड़कों पर उतर आते हैं। उदयपुर दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ ने दीपावली त्योहार को देखते हुए सरस मावा, पेड़ा और कुल्फी का नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है ताकि उपभोक्ताओं को त्योहार के मौसम में शुद्ध मावे से बनी मिठाइयां उपलब्ध हो सके। संघ के प्रबंधक संचालक नटवर सिंह चुंडावत ने बताया कि मावा पेड़ा बाजार से सस्ती दर पर उपलब्ध होगा। मावा तीन सौ रुपये किलो, पेड़ा चार सौ रुपये किलो और मावा कुल्फी बीस रुपये की एक मिलेगी। उन्होंने बताया कि बाजार में उपलब्ध मिलावटी मिठाइयों के मद्देनजर गोवर्धन विलास स्थित संघ में नया प्लांट स्थापित किया गया है, जिसके लिए जनजाति विकास विभाग द्वारा संघ को एक करोड़ इक्यावन लाख रुपए की राशि स्वीकृत की गई है।
सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कहा कि वह 10 नवंबर को इलाहाबाद हाईकोर्ट के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करेगा। हाईकोर्ट ने मथुरा कोर्ट में पेंडिंग श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह विवाद से जुड़े सभी मामलों को अपने पास ट्रांसफर कर लिया था। Committee of management trust Shahi Masjid Idgah ने याचिका लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार 30 अक्टूबर को कहा कि पिता की पहचान के लिए होने वाली डीएनए टेस्टिंग देश भर में लागू नहीं की जा सकती। शीर्ष कोर्ट ने यह भी कहा कि हम पूरा सिस्टम नहीं चला सकते। कोर्ट ने याचिकाकर्ता से ये भी पूछा कि ये कैसी पिटीशन है। कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी। जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस सुधांशु धूलिया की बेंच ने याचिका पर सुनवाई की थी। कोर्ट ने पाया कि याचिका में डीएनए टेस्टिंग को पूरे देश में लागू करने की दरखास्त की गई है। ऐसा करना काफी कठिन है। हरियाणा में हुए एक सड़क हादसे में राजस्थान के 20 लोग घायल हो गए। ये सभी अलवर के बहरोड लायंस क्लब के सदस्य थे जो फैमिली टूर पर गए थे। हादसा इतना दर्दनाक था कि लोगों को बस की खिड़कियां तोड़कर बाहर निकलना पड़ा। रेवाड़ी सदर थाना एएसआई परविंदर ने बताया कि हादसा सोमवार सुबह साढ़े आठ बजे रेवाड़ी रोहतक हाईवे पर गांव रामगढ़ फ्लाईओवर पर हुआ। हादसे में बस के आगे का हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। इस दौरान बस में करीब 40 यात्री थे। इस दौरान मौके पर मौजूद लोगों ने घायलों को रेवाड़ी के सिविल हॉस्पिटल ले जाया। बताया जा रहा है कि सभी फैमिली टूर पर हरियाणा के झज्जर जा रहे थे। घायल डॉक्टर रतनलाल यादव ने बताया कि सर्विस लेन में ट्रक खड़ा था, बस तेज स्पीड में थी। हमने ड्राइवर को बताया भी था, लेकिन बस कंट्रोल होती इससे पहले ही भिड़ंत हो गई। क्लब के 31 मेंबर बस में थे। सभी प्रतापगढ़ फार्म हाउस में जा रहे थे। लगभग सभी लोगों को चोटें आई हैं। यूजीसी नेट दिसंबर 2023 परीक्षा के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। छात्र छात्राएं 31 अक्टूबर यानी कि आज तक आवेदन कर सकेंगे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ये परीक्षा करवा रही है। एनटीए के मुताबिक जो छात्र छात्राएं अभी तक किसी कारण से आवेदन नहीं कर सके थे, इससे उन्हें एक और मौका मिल सकेगा। आधार कार्ड एक महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है। ऐसे में आधार कार्ड अगर गुम या खराब हो जाए तो लोगों के कई जरूरी काम रुक सकते हैं। इस कारण आधार जारी करने वाली संस्था unique identification authority of India लोगों को पीवीसी आधार ऑनलाइन ऑर्डर करने की सुविधा देता है। इस कार्ड को यूआईडी की आधिकारिक वेबसाइट के जरिए केवल पचास रुपये का शुल्क देकर ऑर्डर किया जा सकता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड कार्ड्स को पीवीसी कार्ड के नाम से जाना जाता है। ये एक तरह का प्लास्टिक कार्ड होता है जिस पर आधार कार्ड की जानकारियों को प्रिंट किया जाता है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।